दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों में फाइटर एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट के मार्केट में डैसॉल्ट एविएशन के द्वारा निर्माण किया हुआ राफेल एयरक्राफ्टों का डिमांड काफी बढ़ा है। कई सारे देशों के द्वारा जहां पे राफेल एयरक्राफ्टों को काफी बड़े मात्रा में खरीदा गया है, तो वहीं पे रिपोर्ट के मुताबिक इस ऑर्डर के कारण अब डैसॉल्ट एविएशन के पास 200 से भी अधिक राफेल एयरक्राफ्टों को सप्लाई करने का जहाँ पे ऑर्डर है, तो वहीं पे इतने बड़े ऑर्डर के बावजूद भी डैसॉल्ट एविएशन को अब एक सप्लाई चेन के इश्यूज का सामना करना पड़ रहा है। मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ये जो सप्लाई चेन का इशू है, ये डैसॉल्ट एविएशन के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बन सकता है। पर वहीं पे ये भी दावा किया जा रहा है कि इस चैलेंज से फ्रांस को या फिर कहे तो डैसॉल्ट एविएशन को केवल मात्र भारत ही बाहर निकाल सकता है और इसी वजह से अब फ्रांस के लिए भारत एक आखिरी सहारा बना हुआ है। और दोस्तों, मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हाल ही में ही डैसॉल्ट एविएशन के सीईओ एरिक ट्रेपियर के तरफ से मीडिया को ये बताया गया है कि कंपनी के सामने एक बहुत बड़ा सप्लाई चेन का इशू पैदा हुआ है और ये जो इशू है ये कंपनी के लिए इसीलिए भी बहुत चैलेंजिंग है क्योंकि इससे संपूर्ण एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन है वो ही प्रभावित हो सकता है। इवन उनके तरफ से ये भी साफ किया गया है कि ये जो सप्लाई चेन का इशू है ये बेसिकली फैल्कॉन जैसे बिजनेस जेट और राफेल जैसे एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन लाइन को असर कर रहा है और बेसिकली इन एयरक्राफ्टों के जो एरोस्ट्रक्चर है उसके ही पर्टिकुलर सप्लाई में इश्यूज है और ये इश्यूज के वजह से केवल मात्र एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन में ही डिले नहीं हो रहा है, बल्कि एयरक्राफ्टों को जो अलग अलग कस्टमरों को सप्लाई किया जाना है, जिसे लेके ऑलरेडी डैसॉल्ट एविएशन के तरफ से कमिटमेंट किया जा चुका है, वो भी प्रभावित हो सकता है। मतलब इन कस्टमरों को शायद इस तरीके के चैलेंजेस के वजह से सही टाइम पे एयरक्राफ्टों का डिलीवरी ना किया जा सके। हालांकि पिछले कुछ समय से अलग अलग रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि डैसॉल्ट एविएशन के राफेल एयरक्राफ्टों को लेके इतना बड़े मात्रा में ऑर्डर है कि फ्रांस के तरफ से इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को और इंक्रीज करने के तहत आगे बढ़ा जा रहा है और आने वाले कुछ महीनों के अंदर फ्रांस के द्वारा कम से कम हर महीने तीन राफेल एयरक्राफ्टों को प्रोड्यूस करने के तहत आगे बढ़ा जाएगा। हालांकि इन सभी खबरों के बावजूद एरिक ट्रेपियर के तरफ से बताया गया है कि इस सप्लाई चेन के इश्यूज को दूर करने के लिए डैसॉल्ट एविएशन के तरफ से इंटरनल और एक्सटर्नल सभी तरीके के सोर्सेस के साथ मिलकर काम किया जा रहा है ताकि जल्द से जल्द इस इशू को रिसॉल्व किया जा सके। पर दोस्तों, इस सप्लाई चेन के इशू से फ्रांस को केवल मात्र भारत ही उभार के आगे ला सकता है, क्योंकि पिछले कुछ सालों के अंदर जिस तरीके से मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को बढ़ावा दिया गया है, इससे अब भारत एक बहुत ही बड़ा सप्लाई चेन हब बन चुका है, जिसका उपयोग करके केवल मात्र फ्रांस अपने एयरक्राफ्टों के सप्लाई चेन को पुनर्स्थापित ही नहीं कर पाएगा, बल्कि जरूरत पड़ने पे अपने प्रोडक्शन रेट को भी इंक्रीज कर पाएगा। इवन आप लोगों को ये भी बता दूं कि ऑलरेडी भारतीय कंपनी रिलायंस एरोस्पेस के साथ मिलकर फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन के द्वारा भारत में एक डैसॉल्ट रिलायंस एरोस्पेस लिमिटेड को तैयार किया गया है, जो कि कई तरीके के डैसॉल्ट एविएशन एयरक्राफ्टों के अलग अलग पार्ट्स का निर्माण कर रहा है, जो ऑलरेडी फ्रांस के इन एयरक्राफ्टों के सप्लाई चेन में जहां पे जुड़ा हुआ है, तो वहीं पे डैसॉल्ट रिलायंस एरोस्पेस लिमिटेड के पास एक संपूर्ण फाइटर एयरक्राफ्टों के मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को भी तैयार करने का क्षमता है।
इवन कुछ रिपोर्टों में तो ये भी दावा किया जा रहा है कि इस ज्वाइंट वेंचर को फ्रांस अपने संपूर्ण अधीन लेना चाहता है ताकि यहाँ पे राफेल एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को शुरू किया जा सके, जिससे कि सप्लाई चेन और एयरक्राफ्टों के जो डिमांड है उसे पूरा किया जा सके। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि फ़िलहाल डैसॉल्ट एविएशन के पास करीब करीब 223 राफेल एयरक्राफ्टों का ऑर्डर ऑलरेडी बुक्ड है, जिनमें से 159 एयरक्राफ्ट एक्सपोर्ट ऑर्डर है मतलब विदेशों के लिए है, और 64 एयरक्राफ्ट असल में French air force and space force के लिए है। और दोस्तों, इस तरीके से अगर सप्लाई चेन में इश्यूज़ आता है तो इससे फ्रेंच एयरफोर्स जहाँ पे कमज़ोर होगा तो वहीं पे डैसॉल्ट एविएशन का मार्केट के अंदर जो नाम है वो भी खराब होगा। हालाँकि दोस्तों डैसॉल्ट एविएशन का जो संभावना है ये इससे भी अधिक है, क्योंकि कुछ रिपोर्टों के मुताबिक डैसॉल्ट एविएशन इससे भी अतिरिक्त एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने को लेकर कई सारे अलग अलग देशों के साथ बातचीत कर रहा है, जिनमें भारत भी शामिल है। और आप लोगों को ये भी बता दूँ, इंडियन एयरफोर्स के 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में भी राफेल एयरक्राफ्टों को one of the strongest candidate के रूप में देखा जा रहा है। और अगर इंडियन एयरफोर्स के द्वारा राफेल एयरक्राफ्टों को चुना जाता है तो नो डाउट इन एयरक्राफ्टों को भारत में निर्माण करना अति आवश्यक हो जाएगा, क्योंकि मेक इन इंडिया और ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी के इनिशिएटिव को इस टेंडर के अंतर्गत शर्त में रखा गया है। और दोस्तों, इससे भी फ्रांस को ही फ़ायदा होगा, क्योंकि इससे सप्लाई चेन स्ट्रांग होगा और इंडियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों के सप्लाई के लिए फ्रांस के खुद के प्रोडक्शन फैसिलिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करना पड़ेगा। और भारत में अगर कोई प्रोडक्शन फैसिलिटी बनता है तो केवल मात्र इंडियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों का ही निर्माण नहीं करेगा, बल्कि बाद में अन्य देशों के एयरक्राफ्टों को भी निर्माण कर सकेगा। और ऊपर से फ्रांस तो इन एयरक्राफ्टों को आने वाले और भी कई सालों तक प्रोड्यूस करना चाहता है। मतलब भारत में अगर और एक अतिरिक्त फैसिलिटी बनता है तो नो डाउट इससे फ्रांस के सप्लाई चेन और एयरक्राफ्टों के डिमांड को पूरा करने में ही मदद मिलेगा। जबकि आने वाले समय में फ्रांस अगर अपने सिक्स जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को अपने देश के अंदर शुरू करता है तो नो डाउट तब राफेल एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को कंटिन्यू रखने के लिए भारत का ये फैसिलिटी ही काम करेगा। मतलब दोस्तों, एक तरीके से आप कह सकते हैं कि फ्रांस एक बहुत बड़ा दुविधा में फंसा हुआ है और इस सिचुएशन से फ्रांस को केवल मात्र भारत ही निकाल सकता है। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे फ्रांस के द्वारा भारत के अंदर अपने संभावनाओं को तलाशा जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ एएमसीए एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले नए जनरेशन के इंजन को लेकर भी भारत की तरफ़ से लगभग लगभग अपना डिसीज़न ले लिया गया है। आप लोगों को पता ही होगा कि एएमसीए मार्क टू एयरक्राफ्टों के लिए भारत के द्वारा एक 110 से 120 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजनों को डेवलप करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसके अंतर्गत फ्रांस के सैफरॉन, ब्रिटेन के रोल्स रॉयस और अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक जैसे कंपनी के साथ भारत बातचीत कर रहा है। और रिपोर्ट के मुताबिक जल्द ही एएमसीए एयरक्राफ्टों के इंजनों के पार्टनर को लेकर एक बहुत बड़ा डिसीज़न किया जा सकता है। दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट में दावा ये भी किया जा रहा है कि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के तरफ़ से जल्द ही एमसीए एयरक्राफ्टों के इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर टू बिलियन डॉलर का एक अप्रूवल दिया जा सकता है और इस अप्रूवल के साथ defence research and development organisation के तरफ़ से इसके को डेवलपमेंट पार्टनर का खुलासा किया जाएगा। और पहले ही डीआरडीओ के तरफ़ से ये साफ़ कर दिया गया था कि तीन अलग अलग कंपनियों के साथ डीआरडीओ इन इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर बातचीत कर रहा है, जिनमें फ्रांस के सैफरॉन, ब्रिटेन के रोल्स रॉयस और अमेरिका के जनरल इलेक्ट्रिक जैसे कंपनी है। और आप लोगों को ये भी बता दूँ कि नेगोशिएशन फ़िलहाल तीनों कंपनी के साथ ही चल रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक आईपीआर मतलब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को लेकर ही फ़िलहाल सबसे अधिक चर्चा है। और दोस्तों, पार्टनर के चुनाव करने से पहले डीआरडीओ के तरफ़ से कई तरीके के महत्वपूर्ण चीज़ों को सुनिश्चित किया जाएगा, जिनमें सबसे पहला है एक क्लीन शीट डिज़ाइन के तहत एक नए इंजन के डेवलपमेंट, ताकि कोई भी पुराने डिज़ाइन के तहत इंजनों को इन्वॉल्व ना किया जाए, जबकि दूसरी तरफ़ intellectual property right, transfer of technology जैसे इनिशिएटिवों को भी डीआरडीओ के तरफ़ से सुनिश्चित किया जाना है। और दोस्तों, यहाँ पे रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि ब्रिटेन के रोल्स रॉयस और फ्रांस के सैफरॉन कंपनी दोनों ही एक क्लीन शीट डिज़ाइन के अंतर्गत मतलब संपूर्ण नए डिज़ाइन के तहत भारत के सामने एक नए इंजन के डेवलपमेंट का जहाँ पे प्रस्ताव रखा है तो वहीं पे यह भी दावा किया जा रहा है कि इन दोनों कंपनियों के तरफ़ से ही भारत के सामने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को भी शेयर करने के बातों को रखा गया और इंजनों के ऊपर किसी भी तरीके का कोई भी एक्सपोर्ट रेस्ट्रिक्शन रखने से भी मना किया गया है। हालाँकि भारत के सामने एक जो नए इंजन के डेवलपमेंट का प्रस्ताव रखा गया है, वो सिक्स जनरेशन के कैपेबिलिटीज काफ़ी होगा ताकि आने वाले समय में एएमसीए के अलावा अन्य एयरक्राफ्टों में भी भारत इन इंजनों का उपयोग कर सके। जबकि तीसरे कंपनी मतलब जनरल इलेक्ट्रिक के तरफ़ से भारत के सामने फ़िलहाल ऐसे कोई क्लीन शीट डिज़ाइन का ऑफ़र तो नहीं किया गया है और ना ही इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट शेयरिंग को लेकर कोई बात रखा गया है। पर जनरल इलेक्ट्रिक के द्वारा ए फोर वन फोर इंजनों के बेस पे एक नए इंजन को बनाने का प्रस्ताव भारत के सामने रखा गया है, जो कि कम से कम 130 किलोन्यूटन तक थ्रस्ट प्रोड्यूस कर सकेगा। और जनरल इलेक्ट्रिक का यह भी कहना है कि ऑलरेडी एएमसीए मार्क वन एयरक्राफ्टों में ए फोर वन फोर इंजनों का ही उपयोग किया जा रहा है, जिससे कि ए फोर वन फोर इंजनों के बेस पे अगर नए इंजनों को बनाया जाता है तो ये भारत के लिए और आसानी पैदा करेगा और इंजनों के इंटीग्रेशन के साथ साथ इंजनों के मेंटेनेंस को भी भारत के लिए आसान बनाएगा। पर दोस्तों, ये भारत के बेसिक रिक्वायरमेंट जैसे कि एक सिक्स जनरेशन के इंजन के रिक्वायरमेंट या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट और एक्सपोर्ट राइट को इंश्योर नहीं करता है, जिस वजह से फ़िलहाल जनरल इलेक्ट्रिक जैसे कंपनी को इस टेंडर में ना के बराबर संभावनाओं के साथ जहाँ पे देखा जा रहा है तो वहीं पे सबसे अधिक संभावना सैफरॉन और रोल्स रॉयस के पास है। इवन आप लोगों को ये भी बता दूँ कि फ़िलहाल दो बिलियन डॉलर के क्लियरेंस को लेकर बात तो कहा जा रहा है, लेकिन कुछ रिपोर्टों के मुताबिक ऐसे क्लीन शीट डिज़ाइन के साथ नए इंजन के लिए भारत को कम से कम पाँच से छह बिलियन डॉलर खर्चा करना पड़ेगा और करीब करीब सात साल के इंतज़ार के बाद ही भारत को ऐसा इंजन मिल सकेगा। मतलब दोस्तों, इंजनों के को डेवलपमेंट पार्टनर के चयन के बाद जो इंजनों को लेकर डील होगा, उसके करीब करीब सात साल के बाद भारत को एक नए इंजन अपने एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल के लिए मिलेगा, जिनमें से करीब करीब चार साल तो इंजनों के प्रोटोटाइपों के निर्माण के लिए लगेगा, जबकि बाकी के तीन साल इंजनों के प्रोडक्शन रेडी वेरिएंटों को तैयार करने के लिए मतलब इसके अलग अलग तरीके के टेस्टों को अंजाम देने के लिए लगेगा। और इस हिसाब से अगर देखा जाए तो इस साल के अंत तक अगर इंजनों के पार्टनर का चयन कर लिया जाता है और साल 2025 में इंजनों के डील के ऊपर हस्ताक्षर होता है तो भारत के पास अपने खुद के एएमसीए मार्क टू एयरक्राफ्टों का इंजन साल 2032 तक ही मिलेगा। और शायद तब तक एएमसीए मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के ऊपर भी काम शुरू कर दिया जाए, जिससे कि आसानी से एएमसीए मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइप स्टेज से ही इन इंजनों का उपयोग किया जा सकेगा। हालाँकि एएमसीए मार्क वन एयरक्राफ्टों में ऑलरेडी भारत की तरफ़ से एफ़ फोर वन फोर इंजनों को इस्तेमाल करने का इरादा कर लिया गया है और कम से कम दो स्क्वाड्रन एयरक्राफ्टों में एफ़ फोर वन फोर इंजनों का उपयोग किया जाएगा। तो वहीं पे आप लोगों को यह भी बता दूँ कि हाल ही के कुछ रिपोर्टों में एएमसीए एयरक्राफ्टों को लेकर यह दावा किया जा रहा है कि शायद साल 2035 से पहले इंडिया को अपना पहला एएमसीए एयरक्राफ्ट ना मिले। कुल मिलाकर दोस्तों, अगर देखा जाए तो भारत की तरफ़ से लगातार अपने इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों को और मज़बूत करने के लिए प्रयास किया जा रहा है, लेकिन इसमें जो डिले हो रहा है यही भारत का सबसे बड़ा चिंता का विषय है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत का ये प्रयास पर्याप्त है या फिर इससे भी अधिक प्रयास करना पड़ेगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।